नमस्कार उत्राखन साइंस एजुकेशन रिसर्ट सेंटर में आप सभी का स्वागत है। योसर्क राज्य में प्रध्योग्य की आधारित विज्ञान शिक्षा सुलब करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तक्नीकी युग में शिक्षा पद्धती में सम्मेक बदलाव की आवशक्ता को ध्यान में रखते हुए, शिक्षा के सभी स्तरों तक ICT के समावेश से और विशेशग्यों के माध्यम से विक्सित, इकंटेंट, सुदूर, छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उप प्लब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि इकंटेंट एक मुल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतनकोशल एवं रचनात्मक्ता में वृध्धी करने में सहायक होगा। धन्यवाद। Hello Everyone, तो यहां पर हम समरी वीडियो के उपर बात कर रहे थे, जो हम यहां पर डिस्कस कर रहे हैं बायो मॉलिक्यूल के अंदर, जिस्पे हमने बहुत सारे क्वेशन को इस से पहली वाली वीडियो में भी डिस्कस किया हुआ है, लेकिन यहां पर हम नए क्वेशन के साथ आप के सामने होंगे जो हमारे पास पहला क्वेशन है वो कुछ इस परकार से है यहां पर लिखा गया है कि गुलकोज में कार्बोनिल समों की उपस्तिती की पुष्टी कीजी यानि कि गुलकोज में क्या होता है कार्बोनिल समों होता है इस परकार का समों होता है लेकिन हमें क्या क यही ऐखेगा, जिस से हमारे पास जो नया निर्मित योगिक मिलता है, thousand weiß Vou तो चलिए हम इस परकार से यहाँ पर रीयक्शन को देखेंगे, कि सबसे पहले हम क्या लेगे, यहाँ पर discoveries बिलेगे जिसको हम इस परकार से भी लिखते हैं, CHO, यहाँ पर CH, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, OH का होल्ड, फोर, इस परकार से भी लिखते हम, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, CH2 OH, यह होगी हमारा यहाँ पर, गुलकोज, इसको अगर हम रियक्ट करवाते हैं, हाइडोजन, साइनाइट के साद, यहानि कि HCN के साद, यहाँ पर क्या जुड़ा हुआ है, यहाँ पर जुड़ा हुआ है CM, यानि कि मैं इसी कलर से यहाँ पर लिख लेता हूँ, कि यहाँ पर जुड़ा हुआ है, साइनाइट, साती साथ यहाँ पर क्या जुड़ा हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, CHOH का होल 4, यह है हमारे पास यहां पर नयायोगिक निर्मित हो गया है, जिसको हम क्या कह रहे हैं, इसको हम कह रहे हैं, गुलकोज साइनो हाइडरिन, यह हमारे पास यहां पर निर्मित होता है, जब हमने गुलकोज को हाइडोजन साइनाइट के साथ रियक्शन कर वा है, तो यहां पर होता क्य है यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर हुआ क्या है जिससे यहाँ पर साइनाइड जुड़ गया है यानि कि यहाँ पर ऑक्सिजन इस परकार से रहता है यहाँ पर पहले ऑक्सिजन क्या करता है अपने पाई इलेक्टोनों को लेकर निकल जाता है जिससे यहाँ पर हो ज जानते हैं कि oxygen के पास क्या होता है यहाँ पर जब electron ले लेगा तो electron negative हो जाएगा ओ जिससे यहाँ पर यह वाला जो positive species है यानि कि जो hydrogen है यह आकर यहाँ पर इस oxygen के उपर जुर जाएगा जिससे हमारे पास यहाँ पर यह पता चलता है कि जो glucose होता है उसमें क्या होता है? कार्बोनिल समों उपस्तित होता है तभी तो यहाँ पर reaction हो रही है नहीं तो reaction कैसे होती? तो चलिए यहाँ पर भी हमने देखा कि जो glucose होता है उसमें कार्बोनिल समों होता है Next question हम यहाँ पर discuss करते हैं नेक्स्ट है निमिल लिखित को सुमेलित कीजिए यानि कि आपको क्या करना है? आगे कुछ option दिये होंगे उनको क्या करना है? उनका मिलान करना है तो यहाँ पर हमारे पास कुछ इस परकार के option दिये गए हैं जिसमें आपको मिलान करना है कि कौन किस से मिलता है? glucose यहाँ पर किसके साथ मिलान खा रहा है तो आप कहेंगे कि यह खा रहा है यहाँ पर monosaccharide के साथ लेकिन यहाँ पर हो क्या गया है कि गलती से यहाँ पर आ गया है disaccharide जो कि यहाँ पर क्या आना चीए था यहाँ पर आना चीए था monosaccharide को, लेकिन हमने यहाँ पर क्या लिख लिए है, disaccharide, क्योंकि यहाँ पर disaccharide से तो कोई भी mail नहीं खा रहा है तो मैं यहाँ पर लिखूंगा कि यह क्या है, जो हमारा glucose होता है वो होता है monosaccharide यह तो आपको भी पता है, और इसी परकार के question कई बार पूछ लिए जाते हैं तो आपको इसको prepare करके रखना है कि यहाँ पर जो हमारे पास question है उसका answer आपको कुछ इस परकार से देना है हलाग कि जो मैं यहाँ पर question दे रहा हूँ वो तीर के मादियम से आपको दर्सा रहा हूँ ऐसा नहीं दिया जाता है आगे मैं बताऊंगा कि किस परकार से इस cancer दिया जाता है वैसे तो आपको आता हूँ 12 में भी पढ़ रहे हैं, सबको आना चीए यह तो अब यहाँ पर जो starch है, वो किसके साथ मेल खा रहा है तो starch क्या होता है, यह होता है polysaccharide, यह तो आपको पता है polysaccharide का example होता है दूसरा यहाँ पर आ रहा है, विकिर्तिकरण यानि कि denaturation तो denaturation में क्या होता है तो आपको याद रखना है कि denaturation में होता है protein की jabic सकर्यता, नस्ट यानि कि उनके बीच में जो hydrogen bonding होती है वो disturb हो जाती है sensation होता है जहां से क्या करते है, पौदे अपना भोजन बनाते है यह तो बहुत बेसिक चीज है दूसरा यहाँ पर लिखा है ATP यानि कि adenosine triphosphate यह यहाँ से किस से मेल खा रहा है A की option यहाँ पर हमारे पास बसता है वो है यहाँ पर उड़जा इस्तानांतरन अभिकर्मक इस परकार से यहाँ पर आता है अब मैं बताता हूँ कि इसको किस तरह से लिखा जाना था इसको लिखा जाना था कुछ इस परकार से यानि कि one के आगे क्या है one के आगे आजाता है V वैसे यहाँ पर 2 के आगे इस्टार्च के आगे क्या है यहाँ पर लिखेंगे आप I वैसे 3 के आगे यहाँ पर क्या आ जाएगा तो 3 के आगे आगे आप देख रहे हैं यहाँ पर क्या रहा है चौते नमबर पर आ रहा है वैसी हम यहाँ पर आगे जो चौथा हमारे पास option है वो कुछ इस परकार से है कि चौथे क्या आगे क्या है यहाँ पर यह 3rd वाले से mail खा रहा है वैसी अगर यहाँ पर 5th की बात करें तो 5th किस से mail खा रहा है तो आप देख सकते हैं 5th वाला mail खा रहा है जो हमारा होता है 2nd वाला तो यहाँ पर लिख सकते हैं 2nd के साथ यहाँ पर mail खा रहा है इस परकार से इसका sequence आना था लेकिन हमने यहाँ पर पहले इस परकार से देखा है फिर हमने यहाँ पर देखा कि किस परकार से आगे हम इनको परिक्षाओं में कर सकते हैं चलिए next question discuss करते हैं यहाँ पर लिखा है amino acid के जलिया billion में ज्विटर आयन संदचना लिखिए तो सबसे पहले आपको यहाँ पर amino acid को लिखना है तो amino acid को हम इस परकार से लिखते हैं यानि कि amino acid का जो रासानिक सूतर होता है वो कुछ इस परकार से होता है यहाँ पर हो जाएगा यह हो जाएगा यहाँ पर COOH और इसके साथ यहाँ पर क्या लगा रहता है इसके साथ लगा रहता है एक amine group यानि कि NH2 लगा रहता है और इसके साथ से एक hydrogen यहाँ से remove हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर इसकी सही ओजगता अधिक हो जाएगी तो जैसे इसको यहाँ पर जलाब-गटित किया जाता है यानि कि जलियट बिलेन के साथ इसको अगर घोल दिया जाएगा यानि कि रियक्शन अगर मैं यहाँ पर H2O के साथ करवाता हूँ तब हमारे पास यहाँ पर जुटर आयन का formation होता है जो कि कुछ इस परकार से रहता है R, CH, यहाँ पर हो जाएगा C, O, इसके उपर आ जाता है negative charge और यह जो हमारे पास NH2 है यह हो जाता है NH3 और यह यहाँ से electron गरण कर रहा है तो इसके उपर आ जाता है positive charge और इसने दिया है तो इसके उपरा जाता है negative charge तो जब दो पोल एक ही compound में उपस्तित होते हैं तो वह हमारा क्या होता है उसी को हम कहते हैं Jitter Iron यह यहाँ पर आप जान चुके हैं और यहाँ पर यही question था कि amino acid के जलिये billion में Jitter Iron संदचना लिखिए तो वो संदचना यहाँ पर यही वाली संदचना है इसी को हम कहते हैं Jitter Iron चलिए एक और question को यहाँ पर discuss कर लेते हैं जो हमारे पास next question है वो एक भहुत important question है कि DNA अंगली चापन क्या होता है यानि कि DNA finger printing जिसको हम कहते हैं वो क्या होता है उसी के उपर यहाँ पर question दे रखा है जिसको हम समझेंगे कि यहाँ पर DNA finger printing होता क्या है तो यहाँ पर इस statement के माध्यम से या फिर इस definition के माध्यम से आप समझ सकते हैं कि DNA finger printing होती क्या है सरीर में मौझूद खर्बों को सिकाओं के किरिया कलाप DNA से तै होते हैं यानि कि जो भी हमारे function हो रहे हैं सरीर के अंदर वो सब कहां से हो रहे हैं तो आप कहेंगे वो सारे हो रहे हैं DNA से हलांकि DNA कणों का खाचा हर ब्यक्ति में एक समान होता है यानि कि जो DNA के अंदर छार होते हैं वो होता है adenosine एक होता है cytosine, दूसरा होता है thymine और जो अंत में होता है हमारे पास, वो होता है यहाँ पर guinin अगर आप इसके sequence की बात करें, जो हमने पढ़ा था, सबसे पहले आता है adnosine, फिर आता है guinin, फिर आता है cytosine, और अंत में आता है thymine ये हमारे पास क्या होते हैं, DNA के अंदर बेस उपस्तित होते हैं जो कि यहाँ पर कैवी रहा है कि हर ब्यक्ति में जो DNA कणों का खाचा होता है, वो एक समान होता है ये तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि एक समान होता है, जो यहाँ पर point कर रखा है मैं यहाँ से बता दूँ कि DNA कणों का खाचा हर ब्यक्ति में एक समान होता है लेकिन उन्हें गड़ने वाले बुनियादी अव्यवों का करम एक समान नहीं होता है यह यहाँ पर समझ पा रहें आप जैसे कि आपस में जुड़े रहते हैं कुछ इस परकार से जुड़े रहते हैं मैं समझ लेता हूँ कि यह हमारा यहाँ पर DNA है जो कि यहाँ पर इस परकार से होता है यह हमारा होता है एडिनोसीन फिर होता है यहाँ पर गौाइनीन फिर होता है यहाँ पर cytosine फिर होता है thymine इस परकार से ही रहता है अगर यहाँ पर यह कह रहा है कि जो हमारे पास sequence होता है यानि कि जो हमारे पास दूसरी कुंडली होती है वो हमारे पास कुछ इस परकार से होगी यह हमारा यहाँ पर दूसरी कुंडली मैं ले लेता हूँ यहाँ पर भी मैं अगर इसको देखना चाहूँ तो आपको पता होना चाहिए यह किसके साथ जुड़ता है जो एडिनोसीन होता है वो किसके साथ जुड़ता है वो यहाँ पर जुड़ता है thai min के साथ यानिक इस परकार से रहता है वैसी अगर मैं guanine की बात करूँ तो यह जुड़ता है cytosin से और जो cytosin होता है वो जुड़ता है guanine से और ठीक इसी परकार से यहाँ पर thai min किसके साथ जुड़ रहा है तो आप कहेंगे एडिनोसीन से इन दोनों के बीच में यहाँ पर क्या होता है यह दोनों आपस में जुडे रहते हैं हाइड्रोजन बॉंड से इसी अवियब की बात यहाँ पर की जा रही है कि हर वेक्ति में एक जैसा नहीं होता है जो कि आप यहाँ पर भी देख चुके हैं, कि यहाँ पर लिखा हुआ है, बुनियादी अवयवों का कर्म एक समान नहीं होता है, जिसकी वज़े से हम क्या करते हैं, इस DNA फिंगर प्रिंटिंग का इस्तमाल या उप्योग होग सारी ऐसी क्रिमिनल केसिस में, या फिर आप कह दीजे कि पूरवजों की खोज में करते हैं, जो कि हम आगे भी देखेंगे कि इसके यूज कहां कहां होते हैं, अब आगे पढ़ते हैं कि एक ही परजाती के बीच पैचान ढूंडने के लिए या फिर अंतर का उप्योग किया जाता है, इसके लिए यहाँ पर DNA फिंगर प् और इसी परकिरिया को हम क्या कहते हैं, तो इसी परकिरिया को कहा जाता है DNA फिंगर प्रिंटिंग या फिर यहाँ पर कहे लिए DNA अंगली चापन इसी परकिरिया को कहा जाता है, और जो DNA फिंगर प्रिंटिंग सबसे पहले दी थी, वो दी थी यहाँ पर 1984 में जो हमारे आये Sir Alec Jeffreys, इन्होंने क्या किया था, सबसे पहले DNA fingerprinting का भिकास किया था, तो आपको यहाँ पर याद रहेगा कि Alec Jeffreys नामक के जो scientist हैं, उन्होंने क्या किया था, सबसे पहले 1984 में DNA fingerprinting का development किया था, यानि कि यह कोई पुरानी चीज नहीं है, अब अगर हम DNA अंगली छापन के इस इसका उप्योग किया जाता है, पूर्वजों की पहचान करने के लिए इसका उप्योग किया जाता है, या फिर मैंने जैसे कहा है कि accident हो जाता है, या फिर major accident जब हो जाता है, और हमें नहीं पता है कि जो accident हुए हैं, जो लोग, उनके जो पूर्वज हैं, वो कौन है, तो उ नेक्स्ट क्वेशन देख लेते हैं, यहाँ पर गुल्कोज को एथिल एलकोहल में परिवर्थित किया जाता है, यहाँ पर आपको सिर्फ यह लिखना है कि इसको जो जाइमेज एंजाइम होती है, उसके माध्यम से एथिल एलकोहल में परिवर्थित किया जाता है, यानि कि CE6H12O6 यह glucose होता है और यहाँ पर अगर इसकी reaction जाइमेज के साथ करवाई जाएगी तो जाइमेज एक एंजाइम है जिसका उपियोग यहाँ पर एथिल अलकॉल बनाने में किया जाता है जब हम एथिल अलकॉल कहां से बना रहे हों गुलकॉस से तो यहाँ पर हमारे dioxide gas भार और अगर इसको balance करना है तो आप यहाँ पर कर सकते हैं इसको balance आपर आजाएगा 2 यहाँ पर भी आजाएगा 2 तो हमने देखा कि गुलकॉस को एथिल अलकॉल में भी परिवर्टित किया जा सकता है और वो किसकी सायता से तो यहाँ पर आप लिखेंगे जाइमेज औ तक कि लिट जहिंद